स्टार्ट करते हैं चलिए इस सेशन को। फॉरेक्स, हालांकि जब मैं वर्ड यूज़ करता हूँ तब काफ़ी स्टूडेंट्स प्रिडिक्ट कर पाते हैं कि एग्जैक्टली क्या बात होने वाली है। It's about the foreign currency, foreign exchange rates. And अक्सर हम इंडियन स्टूडेंट्स की बात करें तो हम अक्सर न्यूज़पेपर में पढ़ते रहते हैं कि Indian exchange rates with the dollar, US dollar is rising. मतलब एक टाइम पे साठ का भाव था, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी, ये बढ़ते जा, जा रहा है। सेम वे हम काफ़ी बार हम एज एन ACCA students हमको पाउंड का एक्सचेंज रेट पता होता है इंडिया के अगेंस्ट में कि एक पाउंड के सामने अभी इंडिया की क्या वैल्यू है। तो एक ज़माने में मुझे याद था कि मैं नाइन्टी के रेट पे, नाइन्टी के एक्सचेंज रेट पे, पे ट्रांजेक्शन्स करता था, वो हंड्रेड पहुंचा, हंड्रेड से लेके आज एक सौ दो, एक सौ तीन के आसपास है। And it will, it will obviously going to rise जब जब इंडिया के अंदर इन्फ्लेशन ज़्यादा है एंड यूके के अंदर इन्फ्लेशन कम है, तो वो कंपलसरी है कि वो एक्सचेंज रेट बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ठीक है, सो गॉड नोज कि किस टाइम पे यही एक सौ दो, एक सौ तीन का एक्सचेंज रेट एक सौ दस पे पहुंच जाए, एक सौ बीस पे पहुंच जाए, गॉड नोज। बट ये होगा, होगा एंड होगा। The one of the factor for this increase in the exchange rate and depreciation in the Indian currency and the appreciation in the UK currency, the one of the factor is the inflation. Apart from that, interest rates and काफ़ी सारी चीज़ें मैटर करती है, but this is the one of the simple factor. अभी हम बात कर रहे थे स्टूडेंट्स की इनिशियल लेवल पे जब हम बात कर रहे हैं कि फॉरेक्स क्या होता है, तो आपको इतना चीज़ तो प्रेडिक्ट हो ही जाता है कि सर यहाँ पे कोई ना कोई एक्सचेंज रेट्स के बारे में बात होने वाली है। दैट मीन्स रेट्स के एक्सचेंज रेट मतलब forex rates के बारे में बात होने वाली है। अभी जनरली जब हम पढ़ेंगे तब होगा क्या कि हम शायद कभी-कभी इंडियन एग्जाम्पल्स लेंगे। दैट मीन्स कि हम जनरली, मैं आपको समझाने के लिए I N R to U S D का रेट आपको दिखाऊंगा या I N R U S D का एग्जाम्पल लेके आपको कोई चीज़ समझाऊंगा, तो मे बी पॉसिबल है आपको उस टाइम पे बहुत ही ईजीली आप ग्रास्प कर, कर पाओ, बिकॉज वो आपके आप डे टू डे लाइफ में पता है ना आपको कि सिक्सटी से सेवेंटी हो जाता है तो क्या होता है, एंड अगर वही सिक्सटी का रेट फिफ्टी हो जाएगा तो क्या हो जाएगा। The simple thing is that अगर सिक्सटी से सेवेंटी हो गया तो हम सबको पता है कि आईफोन महंगे हो जाएंगे, ठीक है, एंड सिक्सटी से फिफ्टी हो गया तो आईफोन सस्ते हो जाएंगे। तो जनरली ये चीज़ हमारी रहेगी, बट एग्जामिनेशंस में ऐसा नहीं होगा। एग्जामिनेशन में ऑब्वियसली वो मतलब कुछ भी करेंसी दे देंगे, मे बी पॉसिबल है कि आपको पता हो, मे बी पॉसिबल है आपको पता ना भी हो, ठीक है। एक और चीज़ जनरल नॉलेज के लिए बता देता हूँ कि ग्लोबल लेवल पे जो exchange rates वगैरह कोट्स होते हैं वहाँ पे थ्री लेटर्स यूज़ होते हैं। इंडिया के लिए आईएनआर है, यूएस डॉलर के लिए यूएसडी है। कोई भी कंट्री का आप करेंसी का आ, आप देखोगे कोटेशन तो थ्री लेटर का होगा, जैसे कि यूएसडी है, फिर जीबीपी है, पाउंड यूके का जीबीपी है, यूरो ईयूआर लिखा जाता है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर के लिए एयूडी लिखा जाता है, स्विस फ्रैंक के लिए सीएचएफ लिखा जाता है, जापानीज येन के लिए जेपीवाई लिखा जाता है, फिर साउथ अफ्रीकन करेंसी के लिए जार लिखा जाता है। I don't know right now the full form of the ZAR, but there are lots of the currencies and हर एक करेंसी का ग्लोबल लेवल पे एक स्टैंडर्ड है कि वो तीन लेटर यूज़ करता है, ठीक है। सो एग्जामिनेशंस में अगर आपको डिटेल्ड में जैसे कि जार है तो भले ही नहीं बोला है कि ये क्या है, साउथ अफ्रीकन करेंसी है, कुछ कुछ नहीं बोला है, ठीक है। तो आपको क्या मतलब है, आपको क्या मतलब है कि ये जार कौन सी कंट्री की करेंसी है, उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। And you should be able to solve the whole sum without knowing कि ये जार कौन से कंट्री की करेंसी है। ओके, सो अपने को वो लेवल बनाना है, बट उसके लिए अपने को सबसे पहले बेस पढ़ना पड़ेगा। ओके, तो चलिए यहाँ पे आते हैं, मैं स्क्रीन शेयरिंग चालू करता हूँ। यस, हम पढ़ रहे थे स्टूडेंट्स की फॉरेक्स का जब बेसिकली हम बात करते हैं तो हम सबको पता है कि होता क्या है कि आज की तारीख में सपोज मान लो रेट चल रहा है 65 पर डॉलर। ओके, सो 65 एग्जैक्टली क्या है, can we say that it is a rupees, Indian rupees, 65 is the rupees. Now जब ये इंडियन रुपीस की बात करते हैं तो ये तो मैंने डायरेक्टली रेट कोट कर दिया, बट एग्जैक्टली ये रेट क्या है, INR to USD, this is the rate exactly. Okay, so अब हम जब ये कोट आप न्यूज़ वगैरह में देखते हो या तो न्यूज़पेपर में देखते हो, तब ये एग्जैक्टली क्या है, ये कोट है, this is the quote which is called INR USD quote. यहाँ पे यूएसडी को बोला जाता है बेस करेंसी। बेस करेंसी क्यों बोला जाता है? Because here what happens is that इसका मीनिंग क्या हो रहा है कि एक यूएसडी खरीदने के लिए आपको 65 रुपीज देने पड़ रहे हैं। So this will always remain same कि वन यूएसडी के सामने रुपए की क्या इज्जत है, एक यूएसडी के सामने रुपए की क्या औकात है, एक यूएसडी के सामने रुपए कितने देने पड़ रहे हैं। ओके, सो इट्स इक्विवेलेंस, मतलब यहाँ पे वैल्यूएशन हो रहा है कि एक यूएसडी के सामने इंडियन रुपीस की क्या वैल्यूएशन है।
बट हमेशा क्या होगा कि यहाँ पे जो ये वाली करेंसी होगी ना, वो हमेशा बेस करेंसी बोली जाएगी। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट अज्यूम किया जा रहा है कि ये जो 65 का रेट बोल रहा हूँ ना, वो क्या है रेट, वो एक यूएसडी का रेट है। ओके, सो अक्सर हम देखते आते हैं, जैसे कि सपोज मान लो हम आईएनआर टू जीबीपी का रेट पकड़ ले तो रुपीज 103 पर जीबीपी। ओके, सो ये रेट कोट है, ये किसका रेट है, आईएनआर जीबीपी का रेट है। एंड यहाँ पे बेस करेंसी कौन सी है, ऑब्वियसली द जीबीपी। जो नीचे वाली करेंसी होती है वो बेस करेंसी बोली जाती है, ठीक है। तो ये बेस करेंसी है। अभी काफ़ी लोग इसको प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे याद रखते हैं, ए बी के नाम की याद रख सकते हैं, याद रख सकते हैं कि आईएनआर को ए बोलेंगे एंड जीबीपी को बी बोलेंगे, B is the base currency, तो इट्स इट्स बी। बट अपने को यहाँ पे कपलान के अंदर जो वर्ड यूज किया है वो काउंटर करेंसी बोला गया, CC, counter currency, CC. Counter currency मतलब बाकी रिमेनिंग करेंसी, बेस करेंसी की वैल्यूएशन सामने किस कौन सी करेंसी के सामने हो रही है। Okay, so the counter currency यहाँ पे क्या हो रही है, Indian rupees, this is the counter currency and this is the base currency. सबसे पहले अपने को ये चीज़ पता होनी चाहिए। ओके, नाउ ये रेट तो आपको सामने से दिया गया होगा, आपको मैंने मेरे मेरा रोल यहाँ पे ये था just and just to communicate कि किसको काउंटर करेंसी बोलते हैं, किसको बेस करेंसी बोलते हैं एंड किस तरीके से आपको ये रेट दिया जा रहा है। And you to also understand कि यहाँ पे जो रेट है ना, ये रेट आईएनआर का रेट नहीं है, ये एक जीबीपी का रेट है। दिस इज एक जीबीपी का रेट। ये एक जीबीपी के सामने कितना आईएनआर मिलेगा या देना पड़ेगा। ओके, सो जैसे कि सपोज मान लो कि एक रुपए के अंदर, सॉरी रुपी के अंदर कितनी चॉकलेट्स मिलेगी। ओके, सो जब सपोज मान लो five chocolates पर one rupee, I know it's impossible, but what happens is that कि एक रुपए की वैल्यू कितनी हुई, पांच चॉकलेट जितनी हुई। ओके, सो यहां पे भी क्या हो रहा है कि एक पाउंड की वैल्यू कितनी हुई, 103 रुपए की तरह हुई। Okay, so I hope you got it कि एग्जैक्टली अगर जब ये डिनोशन, आपको ये पूरा का पूरा रेट दिया गया है एंड आपके सामने जब सारे फिगर्स हो गए, आपको पता होना चाहिए कि ये जो रेट है वो आईएनआर का नहीं है। Whenever the rate is given it will always be the rate of the base currency. Base currency का रेट होगा, बिकॉज बेस करेंसी ही ऐसी है जिसको हम अज्यूम कर रहे हैं कि base currency is the one and the counter currency is the rate, and now the counter currency here is the rupee. तो काउंटर करेंसी की वैल्यू हो रही है 103। ओके, सो ये एक बेस करेंसी की कीमत क्या है, 103 कीमत है, 103 रुपी इज द कीमत, 1 जीबीपी एंड 103 रुपी।
So I hope you got it first of all. Now आगे बढ़ते हैं। अभी एग्जामिनेशंस में ऐसा तो होगा नहीं कि आपको ये चीज़ पूछी जाएगी। एग्जामिनेशंस में हमेशा क्या होगा, कन्वर्जन होगा। अभी कन्वर्जन का मतलब क्या होता है, now this is a very crucial thing. अभी से जो चीज़ चालू चालू हो रही है वो इंपॉर्टेंट है, कन्वर्जन। हालांकि मुझे पता है कि आप सबको ये कन्वर्जन करना आता होगा, एंड अगर मैं आपको अभी की तारीख में दो से तीन सम दे दूं या दो से तीन एग्जाम्पल दे दूं, आप इजीली वो कन्वर्जन अच्छी तरीके से कर पाओगे लॉजिक के बेसिस पे। ओके, सो अब मैं मना नहीं कर रहा हूँ, बट कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट्स को अभी चलो लॉजिक अप्लाई कर दिया, बट मे बी सपोज कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ गए तो वो सॉल्व नहीं कर पाएंगे मे बी। ओके, सो मुझे कुछ ना कुछ आपको मेथड देनी है, कुछ ना कुछ आपको ऐसी ऐसा ऐसा एक रूल दे देना है कि जिसके कारण वो रूल याद आ जाने के कारण वो रूल के बेसिस पे कोई भी कॉम्प्लिकेटेड सिनेरियो में आप कन्वर्जन इजीली विदाउट मिस्टेक कर सकते होने चाहिए। ओके, सो अभी समझते हैं कन्वर्जन का मतलब क्या है। लेट्स से सपोज कि मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट किया एंड I want to, और, और मुझे वहाँ से रिसीव करने हैं ten thousand dollars. I want to receive the ten thousand what dollars. मुझे दस हज़ार डॉलर्स वहाँ से यूएसए से आने वाले हैं, मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट किया है गुड्स का। ओके, एंड आज की तारीख में रेट चल रहा है सिक्सटी थ्री रुपी पर डॉलर का रेट चल रहा है। तो आप मुझे बताइए मुझे कितना यहाँ, यहाँ पे रोकड़ा मिलेगा, कितना मेरे बैंक अकाउंट में डिपॉजिट होगा? क्या मेरे बैंक अकाउंट में टेन थाउजेंड डॉलर डिपॉजिट होंगे? नो, नहीं, क्योंकि मेरा तो इंडियन बैंक अकाउंट है। ओके, सो मेरे को दस हज़ार डॉलर्स नहीं, एग्जैक्टली मेरे बैंक अकाउंट में वो डॉलर नहीं आएंगे, मेरे बैंक अकाउंट में एग्जैक्टली क्या आना चाहिए, आई एन आर आना चाहिए। सही है ना? ठीक है। So how how much INR will I receive? So obviously आप बोलोगे कि सर, अरे सर बहुत ही ईजी है, दस हज़ार डॉलर्स मल्टीप्लाई इट विथ सिक्सटी थ्री कर दो ना सर, बहुत ईजी हो जाएगा। Students now I would request कि आप सब लोग अपने सामने कैलसी रखें, अगर पार्टिसिपेट करोगे तो ही ये चीज़ याद रहेगी। आपको लग रहा होगा कि सर बहुत ही बेसिक, बहुत ही ईजी ईजी चीज़ें पढ़ा रहे हैं, I know, but still base create करना बहुत ज़रूरी है। सो, मेरे को यहाँ पे आईएनआर कितना मिलेगा मेरे बैंक अकाउंट में, six lakh thirty thousand rupees मिलेंगे। गॉट इट? ठीक है। अब सपोज मान लो एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग कि मेरे को यहाँ पे इंपोर्ट करना है, ठीक है, मेरे को इंपोर्ट करना है जापान से कुछ चीज़ इंपोर्ट करनी है। अभी जापानीज वालों ने बोला कि फाइव थाउजेंड जापानीज येन आपको जेपीवाई पे करना पड़ेगा। Okay, so what will happen is that I will need to now pay Japanese yen. Okay, now अगर आप स्टूडेंट्स exchange rate देखोगे तो आज की तारीख में जापानीज येन का exchange rate चल रहा है one point five Japanese yen against the one rupee INR.
Okay, so J P Y. So आपको क्या लग रहा है? अरे बाप रे सर, ये तो ऐसा तो पहली बार देखा। हर, हर बार अक्सर क्या होता है कि सर आई एन आर हमेशा काउंटर करेंसी होती है अगेंस्ट द यू एस डी और, और, और लेट्स से सपोज G B P, G B P भी का, अ, बेस करेंसी हो सकती है या यूरो भी बेस करेंसी हो सकती है। सारे के सारे करेंसी क्या है, हमसे स्ट्रॉन्ग करेंसी है। सो दैट्स वाई वो जनरली अपने को बेस करेंसी के तौर पे देखने को मिलती है। बट सर यहाँ पे तो हमारी करेंसी बेस है एंड सामने जेपीवाई का रेट है 1.5, उसका मतलब क्या हुआ? सी, एक दिमाग में वो लॉजिक, एक दिमाग में वो साइकोलॉजी बैठनी चाहिए, ठीक है। It's sometimes it's about maths, sometime it's about not about the maths. ये जो चीज़ मैं सिखा रहा हूँ वो मैथ्स नहीं सिखा रहा हूँ अभी, ठीक है, वो आपको थोड़ा सोचने पे मजबूर कर रहा हूँ। यहाँ पे हो क्या रहा है कि मतलब क्या निकला कि एक आईएनआर की कीमत क्या है 1.5 जेपीवाई। दैट मीन्स अपने को 1.5 जेपीवाई अगर चाहिए तो मुझे एक ही रुपया देना पड़ेगा। To receive 1.5 I will need to pay just and just just and just just and just 1 rupee. Okay, so आपको क्या लग रहा है कि हमारी करेंसी स्ट्रांग है यहाँ पे कि वीक है? ऑब्वियसली हमारी करेंसी स्ट्रांग है, हमारे एक रुपए के सामने उन लोगों का 1.5 है। Okay, so we are having the strong currency base. But अभी आगे करना क्या है, नाउ हम स्टोरी को कंटिन्यू रखते हैं। हम बात कर रहे थे कि मुझे है ना पे करना है because I have imported some goods, uh, from Japan. So माल आएगा, मेरे को पैसा देना पड़ेगा। कितना देना पड़ेगा? मुझे 5000 जेपीवाई देने हैं। ओके, तो मेरा बैंक वाला मेरे बैंक अकाउंट से क्या 5000 डिडक्ट करेगा? नहीं। मेरे बैंक अकाउंट में से कैसे 5000 जेपीवाई जा सकते हैं? मेरा बैंक अकाउंट तो इंडियन है। ओके, तो I will need to calculate कि एग्जैक्टली मेरे बैंक अकाउंट में से कितना आईएनआर डिडक्ट होगा, how much INR will be deducted. तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? कन्वर्जन करना पड़ेगा। अभी मैंने बोला कन्वर्जन लॉजिक से भी हो सकता है, रूल से भी हो सकता है। रूल मैं बाद में पढ़ाऊंगा, पहले थोड़ा लॉजिक देख लेते हैं। ओके, सो अगर आप यहाँ पे देखो आपके सामने तो 5000 के सामने exchange rates है 1.5। तो अगर मैं बोलूँ तो कैसे हो सकता है, 5000 डिवाइड बाय 1.5 कर दो तो आपको क्या आ जाएगा, 3333 इतना आईएनआर आपके बैंक अकाउंट से डिडक्ट होगा एंड सामने वाले बंदे को क्या मिल जाएगा, 5000 जेपीवाई मिल जाएगा। ओके, सो अगर आप यहाँ पे दोनों एग्जाम्पल को देखिए, एक एग्जाम्पल में मैंने यहाँ पे क्या कर दिया था, अमाउंट को exchange rates के साथ में ऊपर देखो मल्टीप्लाई किया था, अमाउंट को, अमाउंट को exchange rates के साथ में क्या कर दिया था, मल्टीप्लाई कर दिया था। एंड यहाँ पे नीचे आप समझो तो क्या किया मैंने, अमाउंट को exchange rates के साथ में डिवाइड कर दिया था। ओके, सो ऐसा कैसे सर? ओके, सो मैंने बोला पहले ही आपको कि यहाँ पे आइदर लॉजिक चल सकता है या तो फिर रूल चल सकता है। लॉजिक काफ़ी बार आपको सोचने के लिए बहुत टाइम जा सकता है, ठीक है, इसलिए मैं सिंपल आपको रूल बता देता हूँ करना क्या है, ठीक है।
सिंपल रूल यहाँ पे आ, ये है कि पहले तो देख लो कि आपको अमाउंट क्या दिया है। What exactly is the amount given here. Amount is in the, suppose मान लो यहाँ पे अमाउंट क्या दिया है, डॉलर है। ओके, तो now you have to question कि ये जो मेरा अमाउंट है, डॉलर का अमाउंट, क्या वो डॉलर का अमाउंट मेरी बेस करेंसी है? If it is so, if the dollar amount is there in the base currency, base currency में अगर है तो multiply. Okay, and the second is that कि सेकंड यहाँ पे ये है कि हमको जो अमाउंट दिया गया है, जो जेपीवाई दिया गया था, क्या वो जेपीवाई बेस करेंसी में है? इस एग्जांपल में बेस करेंसी में नहीं था, वो था काउंटर करेंसी में था। तो अगर हमारा जो अमाउंट दिया गया होता है वो काउंटर करेंसी में होता है तो डिवाइड। ओके, चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं, just and just for the practice purpose. Let's say suppose कि हमारे पास यहाँ पे रेट दिया गया है C H F versus N Z D New Zealand current dollars 44.3। Okay, मुझे यहाँ पे बताने की ज़रूरत नहीं है कि exactly one New Zealand dollar is equal to 44.3, ये बाय डिफॉल्ट आप समझ गए होंगे। ओके, ये exchange rates चल रहा है। देन उसके बाद यहाँ पे कैनेडियन डॉलर यूएसडी का रेट दिया गया है, लेट्स सपोज 0.7350 का। देन आफ्टर यूरो पर जीबीपी का रेट भी दिया गया है, यूरो पर जीबीपी का रेट है 1.3650 लेट्स से। सो ये रेट्स है। अभी सपोज मान लो मैं आपको ऐसा पूछूं कि convert the 40,000 Canadian dollar into USD. Okay, तो 40,000 अमाउंट जो दिया गया है वो किसका मैंने बोला, कैनेडियन डॉलर का बोला। Okay, now I will have to ask the question, this Canadian dollar amount is the base currency or counter currency? Obviously the counter currency. Okay, तो काउंटर करेंसी के सामने मैंने क्या बोला, करना क्या है, डिवाइड करना है। 40,000 divide by 0.7350, this will be the answer. जो कुछ भी आएगा कैलसी में कर लो, that will be the answer. That means चालीस हजार कैनेडियन डॉलर पे या रिसीव करने के लिए आपको कितना यूएसडी लगेगा, कितना यूएसडी लगेगा। ओके, देन उसके बाद सपोज मान लो कि मैं आपको बोलूँ कि पचास हजार यूरो को कन्वर्ट करना है। Now once again the euro, पचास हजार यूरो जो मैं बोला उसको चेक करना पड़ेगा कि वो काउंटर करेंसी में बैठा है exchange rates में या फिर बेस करेंसी में बैठा है। Once again the euro is there in the counter currency and not in the base currency. So counter currency में होता है तो पचास हजार डिवाइड बाय हम क्या कर लेते हैं, हम लोग डिवाइड बाय exchange रेट के लिए 1.3650।
Okay, and let's say suppose अभी मैं आपको बोलूं कि now you have to convert 60,000 New Zealand dollars, 60,000 क्या न्यूजीलैंड डॉलर्स, तो क्या ये न्यूजीलैंड डॉलर जो है वो काउंटर करेंसी में बेस में, ऑब्वियसली बेस में। So now I will have to multiply 44.30, that means कि 60,000 न्यूजीलैंड डॉलर्स पे या रिसीव करने के लिए मुझे कितना Swiss franc, C H F, C H F means Swiss franc देना पड़ेगा। Okay, so this is how students basically you convert. हालांकि ये जो कुछ भी मैं चीज़ें बोल रहा हूँ वो चीज़ आपको नोट्स के थ्रू मिल जाएगा। मुझे ज़रा अगर आपके पास है तो, तो बेस्ट है, नहीं है तो मुझे मैसेज कर देना, मैं आपको शेयर, शेयर कर दूंगा नोट्स कि। एंड अगर आपको अभी भी कुछ अपनी शॉर्ट नोट्स बनानी है, अगर आपको लग रहा है कि नहीं सर आपकी नोट्स में थोड़ा ज़्यादा डिटेलिंग है, तो ये चीज़ बहुत ही बेसिक सी बोली, आप अपनी लैंग्वेज में भी ये सारी चीज़ें नोट डाउन कर सकते हो। ठीक है, मैंने यहाँ पे कुछ हाई फाई चीज़ें नहीं बोली है। सो यहाँ पे हमारा बेसिकली ख़त्म हुआ कन्वर्जन। बट हमने जो अभी अभी कन्वर्जन पढ़ा वो था कन्वर्जन विदाउट बिड आस्क। अभी एग्जामिनेशन में वंस अगेन बिड आस्क के बगैर आपको कन्वर्जन रेट नहीं दिया गया होगा। मतलब क्या होता है मैं समझाता हूँ। Without bid ask, what exactly is the without bid ask, what exactly is the with bid ask. Without bid ask में होता क्या है, एक ही रेट दिया गया होता। आपने जितने भी एग्जाम्पल ले लो, मैंने आपको सिर्फ एक ही रेट दिया था। ये एक्सचेंज, आ, ये करेंसीज का एक्सचेंज रेट सिर्फ सिंगल था, ये भी single single single, okay, so single है, okay, so that's why it's without bid ask. But with bid ask में होता क्या है, अभी हम वो कन्वर्जन पढ़ने जाने वाले हैं जहां पे विथ बिड आस्क है। प्रैक्टिकल लाइफ की अगर बात करो तो ये जो फॉरेन करेंसीज होती है वो आपको परचेज या सेल करने के लिए, परचेज या फिर सेल करने के लिए किसके पास जाना होता है, बैंक्स के पास जाना होता है। Yes, it's, it's a practical life, uh, thing कि यस ऑब्वियसली सपोज मान लो आपने कोई चीज़ एक्सपोर्ट किया, आपने एक्सपोर्ट कर दिया वो चीज़, आपको वहाँ से डॉलर्स आए, क्या है डॉलर्स आए। अभी डॉलर्स आप अपनी तिजोरी में रख के क्या करोगे, ओके, आप वो डॉलर्स आए तो आपने क्या बोला बैंक को कि I want to sell the dollars, correct है। एंड सपोज मान लो कि आपको जेपीवाई में पेमेंट करना है, okay, you want to pay to the Japanese company, तो जापानीज आपके पास पड़े तो है नहीं, तो what you need to do, you will need to purchase the JPY, correct है। सो होता क्या है कि अक्सर जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट एंड जो कोई भी investments and whatever the forex transactions happens, it's obviously will happen, uh, with the help of the banks. काफ़ी बार आपने एयरपोर्ट्स वगैरह में भी देखा होगा, इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स में, कि वहाँ पे आपको कन्वर्जन करके देते हैं।
बट ये जो बैंक होती है ना, ठीक है, वो सपोज मान लो उसके पास दो कस्टमर आए, दो कस्टमर आए, एक कस्टमर को यूएसडी क्या करना था, परचेज करना था। अभी परचेज किसको करना होता है, मेरे को दस हज़ार यूएसडी चाहिए, क्यों? क्योंकि आई वांट टू पे। तो परचेज वही लोग करते जिसको डॉलर को पेमेंट करना है, ओके, एंड जो सेल वही लोग करते जिसको डॉलर में रिसीव हुआ है, who have received in dollars. Okay, so I hope you got it. तो दो अलग-अलग कस्टमर आए थे, एक कस्टमर को पे करना मतलब परचेज करना था डॉलर, एक कस्टमर को सेल करना था। दोनों कस्टमर क्या अगर एक single standard without bid ask वाला स्टैंडर्ड एक सिंगल रेट अगर है, let's say suppose 65 is the rate, market के अंदर 65 रेट चल रहा है, बैंक बोली 65 रेट चल रहा है, एक कस्टमर एक डॉलर खरीदने के लिए क्या 65 पे करेगा एंड दूसरा कस्टमर को 65 हम लोग दे देंगे, रिसीव करेगा। ओके, तो यहाँ पे बैंक का तो कोई प्रॉफिट ही नहीं हुआ, बैंक का कोई फायदा ही नहीं हुआ। यहाँ पे बैंक तो सिर्फ यहाँ पे सेवा कर रही है, there is no margin, there is no profit for the bank here in this case. So that's why ये बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन है। बैंक क्यों ऐसे धंधे में उतरेगी, बैंक क्यों ऐसे झमेले में पड़ेगी जहाँ पे कोई प्रॉफिट ही नहीं है। ओके, अगर सिंगल रेट होता है तो that mean single rate का मतलब क्या होता है कि परचेज हो या सेल हो, दोनों वो सिंगल स्टैंडर्ड रेट पे ही ट्रांजेक्शन्स हो गए। So that's why practical life में होता क्या है कि ये दोनों की रेट्स अलग-अलग होते हैं। ओके, सो that कि बैंक को कुछ ना कुछ क्या मिल जाए, यहाँ पे प्रॉफिट मिल जाए। अभी प्रॉफिट कमाने के, करने के लिए बैंक क्या करेगी, ऑब्वियसली वो हमेशा ट्राई करेगी कि बैंक के पास जो कोई भी कस्टमर्स आ रहे हैं, ठीक है, आ, अपने डॉलर्स की परचेज करने या तो फिर सेल्स करने, अभी ये कोई कस्टमर है जिसको डॉलर परचेज करना था तो बैंक वालों के लिए क्या हुआ, वो सेल हुआ। Bank will sell the dollar and customer will purchase the dollar, सही है ना, bank will sell the dollars and customer will purchase. तो क्या हम बोल सकते हैं कि हमारी जो बैंक है वो हमेशा हाई प्राइस पे सेल करेगी। लेट्स से सपोज उसने बोला कि मैं 66 पे सेल करना चाहता हूँ, ओके, तो सही है। एंड इस केस में क्या हो रहा है, कस्टमर को सेल करना है, क्या करना है, कस्टमर को सेल करना है, तो दैट मीन्स बैंक वाले क्या करेंगे, उस डॉलर को बाई कर रहे हैं, ऐसा बोल सकते हैं। यस, बैंक विल बाय। तो हमेशा कोई भी धंधा होगा ना, वो हमेशा ऐसा सोचेगा कि उसकी परचेज, उसकी बैंक की परचेज, बैंक का बाइंग, बैंक की कॉस्ट हमेशा कमाए और उसका सेल्स ज़्यादा हुए, सही है। सो लॉजिक मैं बता रहा हूं, तो इसकी, उसके कारण होगा क्या, बैंक अपने नज़रिए से बोलेगी कि भाई मैं अगर सेल कर रहा हूं ना तो मैं बैंक सेल करेगी हायर प्राइस पे एंड बैंक खुद परचेज करेगी कितनी प्राइस पे, कम प्राइस पे, ताकि वो बैंक को क्या, को क्या मिल सके, यहाँ पे एक पाउंड का, सॉरी एक रुपए का, सॉरी सॉरी एक रुपए का यहाँ पे प्रॉफिट मिल सके।
बिकॉज हम I N R to G B P का रेट सर लग रहा है एंड लॉजिकली एक रुपये का प्रॉफिट मिल गया। आप बोले सर एक रुपये के प्रॉफिट में क्या होता है? अरे भाई ट्रांजेक्शन थोड़ी ना एक डॉलर के होते हैं, पर डॉलर एक रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, तो आप समझो दस हज़ार डॉलर्स का अगर ट्रांजेक्शन है, एक लाख डॉलर का, मिलियंस एंड बिलियंस का ट्रांजेक्शन है, तो क्या होगा? Okay, so I hope you got it कि एग्जैक्टली यहाँ पे बिड आस्क रेट की ज़रूरत क्यों पड़ी, just and just so that कि बैंक वाले यहाँ पे प्रॉफिट कर सके। एग्जामिनेशंस में जो आपको दो रेट्स दिए गए होंगे, हमेशा आपको बोला नहीं गया होगा, आपको एग्जामिनेशंस में क्या किया होगा, आपको दो रेट सामने से देंगे कि one is the rate is the sixty five point three zero and sixty six point seven zero. Okay, so ये दोनों रेट दिए गए हैं, यू टू अज्यूम कि ये दोनों रेट क्या है, हमारे बिड आस्क रेट है, बिड आस्क रेट है। Just a second, yes, so जब जब आप फॉरेक्स के कोई भी सम्स देखोगे तो ऑब्वियसली आपको ये दो दो रेट्स मिलेंगे एंड यू टू अज्यूम ये बिड आस्क रेट है। यस, सो बहुत ईजी है, but now let's understand what exactly is the bid ask rate. अभी आपके सामने जो मैंने यहाँ पे, अ, बिड आस्क रेट रखे हैं, ठीक है, ये रेट सपोज मान लो आपको क्वेश्चन में दिया है, वो प्रॉब्लम नहीं है, the rate will be given, but the elaboration, the interpretation of this particular both the rates is very important. Okay, यहां से मुझे ऐसा लग रहा है कि बैंक वाले क्या करेंगे कि बैंक वाले खुद परचेज, बैंक वाले खुद परचेज कम में करेंगे। एक डॉलर को परचेज करना है तो बैंक वाले बो-, बोलेंगे कि मैं एक डॉलर का तुझे सिक्सटी फाइव रुपये दूंगा, एंड वो दूसरी पार्टी को बैंक वाले कितने में सेल करेंगे, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन जीरो में। ओके, सो ये जो बीच का गैप निकला वो क्या निकला आपका मार्जिन, ठीक है। बट ये तो मैंने क्या समझा है, तो मैंने बैंक के पर्सपेक्टिव से समझा है। बैंक का पर्सपेक्टिव बहुत ही ईजी इसलिए होता है बिकॉज हमारे दिमाग में बैठा हुआ है कि हम सस्ते में खरीदेंगे एंड हायर प्राइस पे बेचेंगे। सो इज दिस अ सस्ता? यस, इट इज अ लोअर रेट, इट्स अ सस्ता एंड इट्स अ महंगा, सो दैट्स वाई। सो ये जो लॉजिक है ना, ये इजी था, ठीक है, आगे बढ़ता है। बट यहाँ पे इसको बिड किसको बोलते हैं, आस्क किस, किसको बोलते हैं? अभी ऑब्वियसली बैंक के पर्सपेक्टिव से ही हम पूरा कॉन्सेप्ट है, बैंक के पर्सपेक्टिव से ही पूरा कॉन्सेप्ट का जन्म हुआ है। तो बिड रेट किसको बोलते हैं? जो वो रेट जिस रेट पे बैंक परचेज करेंगे। Bid, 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 bid बहुत ही कॉमन वर्ड है, ठीक है। तो बिड का हम, bid is the synonym of purchase. आज मान लो लॉटरी वगैरह है या तो कोई ऑक्शन वगैरह होता है, हम बिडिंग करते हैं, हम वी ऑफर टू बाय, ओके, सो यहाँ पे बिड रेट क्या बन गया, 65.30 एंड ऑब्वियसली आप समझ गए होंगे ये है आस्क रेट। अभी नाउ क्यों उसको आस्क रेट बोलते हैं, बिकॉज बैंक है ना वो सेल करना चाहती है, क्योंकि आस्क रेट किसको बोलते हैं, where bank wants to sell. So bank sell करना चाहती है, क्या एक डॉलर सेल करना चाहती है, and bank is asking 66.70 from the customer. मैं तुझे एक डॉलर तभी दूंगा when you give me 66.70। That's bank is asking कि आप 66.70 दो। Okay, so that's why it's called an ask rate. Uh, इतना पैसा बैंक मांगेगी, इतना पैसा मांगेगी। Okay, that's why it's ask rate. So I hope you got it. But अभी होता क्या है कि ये तो बैंक के पर्सपेक्टिव से लॉजिक समझ में आ गया, बहुत अच्छी तरीके से समझे हम लोग, बट अपने को है ना बैंक के पर्सपेक्टिव से एग्जामिनेशंस में नहीं सोचना, because we will not going to be the bank in the examination. हम एक धंधे वाले हो गए, we will going to be an customer. हम एक कस्टमर हो गए जो बैंक के पास जाएंगे। तो जो बैंक का लॉजिक है उससे टोटली ऑपोजिट लॉजिक हमको कस्टमर का अप्लाई होगा, ठीक है। एंड जब मैं बोला कि बैंक बिड आस्क रेट ऐसे सेट करती है जिससे बैंक को प्रॉफिट हो, तो इट्स का मतलब ये हुआ कि कस्टमर को सामने लॉस होगा। दैट मीन्स कि अगर बैंक वाले ऐसा बोल रहे हैं कि ये हमारा परचेज है बैंक, ठीक है, बैंक बोल रही है कि हमारा परचेज है 65.30 ना, हम उसको सेल करेंगे इतने में, तो वही सेम कस्टमर जब बैंक के पास से जाएगा, ठीक है, तो कस्टमर जब बाई करने गया तब उसको कितने प्राइस पे बाय करना पड़ा, 66.70, बिकॉज बैंक बोली हम सेल करेंगे इतने में, तो दैट मीन्स कस्टमर को उतने में बाय करना पड़ेगा। ओके, एंड जब कस्टमर सेल करने गया दैट मीन्स कि वो उसको कितना पैसा मिलेगा, 65.30। ओके, वाई? बिकॉज बैंक बोली कि मैं परचेज, बैंक के लिए परचेज, तो हमारे लिए क्या हुआ, वो सेल हुआ। सो बैंक बोली कि हम उतने में परचेज करेंगे, हमारा सेल्स, हम सेल किया एक डॉलर, हमको मिला कितना, 65.30। ओके, सो अगर कस्टमर का पर्सपेक्टिव देखें तो बेसिकली परचेज सेल्स जो हम बोलते हैं ना, वो पहले तो उल्टा हो जाएगा। ओके, बिड आस्क रेट के अंदर पूरा पूरा का पूरा जो जन्म हुआ कॉन्सेप्ट का वो बैंक के पर्सपेक्टिव से हुआ था, बट प्रॉब्लम ये है कि सम्स के अंदर अपने को उल्टा सोचना है, कस्टमर के पर्सपेक्टिव से सोचना है। ओके, एंड कस्टमर का पर्सपेक्टिव ऐसा होता है कि हमेशा लॉस वाला पर्सपेक्टिव होगा। That means customer will always buy at an higher rate and customer can, can sell at always the lower rate. It's, it's kind of thumb rule आप पकड़ लो, ये रट्टा मार लो कि कस्टमर को हमेशा बिड आस्क रेट में लॉस होगा, कस्टमर हमेशा हायर प्राइस पे ही बाय करेगा एंड कस्टमर हमेशा लोअर प्राइस पे ही सेल करेगा, ठीक है। उसका जो आउटफ्लो होगा बाय करने के लिए आउटफ्लो जाएगा, एक डॉलर बाय करने के लिए मुझे कितना पैसा देना पड़ रहा है, 66। एंड वहीं एक डॉलर में अगर बेचने जाता तो मेरे को कितना मिल रहा है, 65 ओनली। ओके, तो outflo will always be higher and the inflow will always be the lower. It's clear cut loss वाला सिनारियो है। तो जब हम बिड आस्क को समझते हैं, बिड आस्क को पढ़ते हैं, तब लॉजिक समझना बहुत ही ज़रूरी है। मैंने इस इतने टाइम के अंदर पूरा का पूरा लॉजिक समझाया है, बट अगर एग्जामिनेशंस में जब बिड आस्क आए तब इतना ज़्यादा पूरा लॉजिक थोड़ी ना आप सोचने बैठोगे, ठीक है। तब at that time what you need to think कि कौन से रेट पे हमारा कस्टमर्स, आ, को बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए। दिमाग में लॉस को रख के चलना है। अगर कस्टमर को बाय करना है तो that means कि वो एक डॉलर बाय करेगा हमेशा एट अ हायर रेट, क्योंकि कस्टमर को जानबूझ के लॉस चाहिए। एंड ऐसा सोच लेना है कि कौन सा रेट लोअर है उस रेट पे सेल करेगा। ओके, सो बस सिंपल कस्टमर को लॉस करवाना है, that is the standard rule. किस तरीके से कौन सा रेट पकड़ू तो कस्टमर को लॉस जाएगा, that you have to think only. Okay, so I hope you got it. And, uh, धीरे धीरे इस चीज़ की हैबिट हो जाएगी। अभी भले उसको वो चीज़ एक नई नई लग रही है, बट वो धीरे धीरे दिमाग में उतर जाएगा यहाँ पे, ठीक है। uh, कस्टमर का एंगल, लॉस वाला एंगल, वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई। बट चलिए एक काम करते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं इसका। लेट्स से सपोज हमारे सामने एक केस है जहाँ पे हो क्या रहा है कि एक हमारा जो कस्टमर है ना, लेट्स से सपोज हम इंडिया का एग्जाम्पल नहीं ले रहे हैं, ठीक है। Let's say suppose there is a Japanese firm, एक जापानीज फर्म है, दे हैव अक्वायर्ड, क्या किया है, अक्वायर्ड द यूएस फर्म। तो होगा क्या यहाँ पे कि अक्वायर किया है तो परचेज कंसिडरेशन देना पड़ेगा, सही है, पैसे देने पड़ेंगे तभी तो एक्विजिशन होता है। कितना एक्विजिशन डिसाइड हुआ, परचेज कंसिडरेशन डिसाइड हुआ ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स का, ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स का डिसाइड हुआ। That means Japanese firm now have to pay twenty million dollars. अभी क्या जापानीज फर्म्स के पास इतना ज़्यादा डॉलर्स होगा उसके बैंक में? नहीं होगा। तो पे करने के लिए जापानीज फर्म को क्या करना पड़ेगा, बाई करना पड़ेगा। They will have to purchase the Japanese, purchase the dollars. Okay, तो वो परचेज करना है। अगर हमारे कस्टमर को कोई डॉलर्स परचेज करना है तो दैट मीन्स बैंक वो क्या करेंगी, डॉलर्स को सेल करेंगी। ओके, ठीक है, बट ये मैटर नहीं करता है अपने को बहुत ज़्यादा। मैंने बोला उस तरीके से आपको लॉजिक पे नहीं जाना है। मैंने क्या बोला आपको कि सिर्फ और सिर्फ ऐसा सोचो कि क्या, क्या, क्या करेंगे, कौन सा रेट लेंगे जिसके कस्टमर को लॉस होवे। ओके, सो अपने को सपोज मान लो यहाँ पे कोट दिया गया है, कौन सा रेट दिया, बिडास्क रेट दिया जेपीवाई।
यूएसडी का कोट दिया गया है, मुझे क्या करना है, मुझे डॉलर्स खरीदने हैं, I want to purchase the dollars. Rate जो दिया है वो है 103.60 एंड 104.10। अभी सामने से थोड़ी बोला है bid ask एंड बोला है तो भी अपने को क्या फर्क पड़ता है, bid, bid कौन सा रेट है, आस्क कौन सा है, because bid ask तो बैंक पर्सपेक्टिव है एंड bid ask word मैंने बोला कस, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट तो बैंक के पर्सपेक्टिव से जन्म हुआ है एंड अपने थोड़ी बैंक पर्सपेक्टिव से सोच रहे हैं, अपने उल्टा सोच रहे हैं। तो कुछ भी सोचने से पहले, कुछ भी समझने से पहले एक चीज़ सिंपल आपके सामने रख दूं, अगर ये परचेज करनी है वो कम रेट पे परचेज करेगा तो लॉस होगा या फिर ज़्यादा रेट पे परचेज करेगा तो लॉस होगा। ऑब्वियसली बात है कि सर ज़्यादा रेट पे परचेज करेगा ना तो उस बंदे को लॉस हो जाएगा। सो दैट्स वाई सपोज मान लो मैं एग्जांपल ले लिया तो एक लाख, सॉरी एक लाख नहीं ट्वेंटी मिलियन है ना, सॉरी हाँ, तो ट्वेंटी मिलियन यूएस डॉलर्स अगर उसको सामने पे करने हैं तो कितना जेपीवाई, अभी अभी बात आया देखो स्टूडेंट्स, अब बात आया कन्वर्जन का। The step one was to choose between which rate to choose, choose the bid rate and the ask rate, या तो कौन सा bid ask रेट में से कौन सा रेट लूँ ना, वो स्टेप वन था। अब यहाँ पे सम खत्म नहीं हुआ है, सम का सेकंड स्टेप आ रहा है कि कन्वर्जन जो हमने किया हुआ है। कन्वर्जन में मैंने बोला था कि अगर जो आपको अमाउंट की बात हो रही है ना, क्या वो बेस करेंसी है तो मल्टीप्लाई, काउंटर करेंसी है तो आपका डिवीजन होगा। बट यहाँ पे तो बेस करेंसी है 20 मिलियन इंटू 104.10, जो कुछ भी आपका आंसर आएगा उतना जेपीवाई, उतना जेपीवाई मेरे बैंक वाले मेरे अकाउंट से डिडक्ट करेंगे एंड मेरे को क्या देंगे, 20 मिलियन यूएसडी देंगे। ऑब्वियसली बात है, होप आप पूरे सिनारियो को, एग्जाम्पल को समझ पा रहे हो कि ट्रांजैक्शंस एग्जैक्टली हो क्या रहा है। यहाँ पे कोई गुड्स का ट्रांजैक्शन नहीं हो रहा है, ठीक है, ये कोई वैसे बार्टर सिस्टम नहीं चल रही है, यहाँ पे लिटरली ट्रांजैक्शंस हो रहा है दो करेंसी का, एक हाथ से एक करेंसी गई, दूसरे हाथ से दूसरी करेंसी आई। ओके, सो होता क्या है कि अपने को जो आ रहा है, काफ़ी बार ये होता है कि जो एक चीज़ पता होती है कि आ रहा है वो पता है, या तो फिर जा रहा है वो पता है, एक ही चीज़ पता है, दूसरी चीज़ ढूंढनी है। एंड जब ऐसा होता है कि एक चीज़ पता है दूसरी चीज़ नहीं पता है तो उसको बोलते हैं कन्वर्जन। एंड उस टाइम पे ये कन्वर्जन रेट्स काम आते हैं, exchange rates काम आता है। ये सम के अंदर भी एक ही चीज़ पता थी कितना पैसा जा रहा है, ठीक है, ठीक है, वो, वो अपने को, अ, पता है कि हाँ मेरे को 20 मिलियन पे करना है, but what about our local currency, सही है। So I hope you got it. So ये होता है bid ask rate and bid ask rate को कैसे चूज करना वो यहाँ पे सीखे हम लोग, एंड उसको फिर कन्वर्जन करना होता है उसके बाद तभी तो आपको फाइनल आंसर मिलेगा कि आपकी जेपीवाई में से कितना कितना पैसा जाएगा। ओके, सो जब bid ask rate दिया होता है तो एक स्टेप ज़्यादा बढ़ इसलिए जाता है because you don't know which rate to choose. Okay, so that's why conversion के ऊपर एक स्टेप ऐड हो गया है, कौन सा रेट चूज करें। अदरवाइज ये bid ask rate उतना भी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। एग्जामिनेशंस के अंदर ये लॉजिक के साथ अगर सॉल्व करोगे तो हो जाएगा। ओके, वंस अगेन ये चीज़ भी आपको वहाँ पे एलाबरेट हो जाएगी। Then उसके बाद एक लास्ट कॉन्सेप्ट मुझे इस सेशन में पढ़ाना है, हालांकि आने के चांसेस कम है, बट मैंने बोला उस तरीके से that doesn't mean कि आपको ये चीज़ पता ना हो। ओके, सो होता क्या है, क्रॉस रेट्स नाम का कॉन्सेप्ट आपने शायद पढ़ा होगा। क्रॉस रेट्स that means कि देखो वर्ल्ड के अंदर जो जो पॉपुलर करेंसीज है ना, उसका आपको रेट बहुत ही ईजीली मिल जाएगा, ठीक है। बट जो पॉपुलर करेंसीज नहीं है, जैसे कि सपोज मान लो, हालांकि इंडियन आईएनआर तो अभी पॉपुलर करेंसी ही है, यूएसडी है, जीबीपी है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स है, या what ever you से, तो इन सब these all are the popular currencies. हालांकि अभी प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा होता है कि गूगल पे जाते हो ना तो सारी करेंसी सारी करेंसी का आपको एक दूसरे के सामने एक्सचेंज रेट मिल जाएगा, मिल जाएगा, मिल जाएगा। गूगल का बताना एक अलग बात होती है, एग्जैक्टली बैंक आपको ट्रांजैक्शन कंप्लीट करके देना वो अलग बात होती है, ठीक है। So it's not always possible कि मुझे यहाँ से ट्रांजैक्शन करना है कोई तंजानिया कंट्री या तो कोई भी ऐसी एक्स वाई जेड ऐसी कंट्री के साथ में जो वेल नोन नहीं है। Okay, let's suppose Finland, I don't know Finland about, कोई भी आप एग्जांपल ले लो ना, तो होता क्या है कि जब एक करेंसी को दूसरी अननोन करेंसी अननोन कंट्री के साथ में ट्रांजैक्शन करना होता है तो बैंक तो सोचने लगे यार ये कंट्री का ये जो करेंसी मांग रहा है वो तो मेरे पास है नहीं, क्योंकि ये इतनी छोटी सी अननोन कंट्री है, अननोन करेंसी है, नहीं है मेरे पास, ठीक है। तो होता क्या है कि इस केस के अंदर बैंक आपको क्या प्राइस कोट करेंगी, वो आपको बोलेगी Dipan भाई we do have the INR USD rate, okay, and the ZAR USD rate. But exactly मुझे तो क्या चाहिए था, मुझे तो साउथ अफ्रीकन कंट्री के साथ में ट्रांजैक्शन करना था, what I wanted INR to ZAR का रेट चाहिए, बट वो नहीं है because maybe the ZAR is not a popular currency. Indian and South Africa का जो एक्सचेंज रेट है वो कहीं पे गूगल पे है, पर बैंक वाला मना कर रहा है कि ऐसा नहीं है, हमारे सिस्टम में नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो प्रैक्टिकल लाइफ में वो पॉसिबल भी तो होना चाहिए। होता क्या है कि इंडिया के पास यूएस डॉलर का रिजर्व होता है, इंडिया के पास सारी अच्छी अच्छी करेंसीज का रिजर्व रहता है, they can do the transaction with these popular currencies, but India के पास जार का थोड़ी रिजर्व रहता है, ठीक है। So it is a problem, so that's why bank वाले यहाँ पे कोट कैसे करेंगे। देखो प्रॉब्लम आपको समझ में आया, ठीक है। बैंक वाले बोल रहे हैं मेरे पास ये है, और बैंक वाले बोल रहे हैं Dipan भाई आप जो मांग रहे हैं ना वो हमारे पास नहीं है, we don't have the exchange rate for INR to ZAR. सही है। सो क्या करेंगे इस केस में? इस केस में सिंपली होगा, ओके बैंक वालों को पूछा जाएगा, ओके ओके चलिए हम मानते हैं कि आपके पास जो रेट है ना वो बता दीजिए, हम हमको जो चाहिए ना वो हम खुद निकाल लेंगे, आप जो आप बता दो, ठीक है, कि आपके पास है क्या। तो बोले Dipan भाई आपको यहाँ आईएनआर का तो पता है 65 पर डॉलर का ये रेट चल रहा है, ठीक है, एंड जार का रेट चल रहा है 150, let's say suppose 150 पर डॉलर। ओके, सो अब यहाँ पे मुझे चाहिए था ना वो मुझे खुद को निकालना पड़ेगा, एंड वो कैसे निकालूंगा, सी। ओके, सो बैंक वालों ने ये कोट किया, अपने को क्या चाहिए था, आपने अभी अभी देखा आईएनआर टू जार चाहिए मेरे को, बट वो कैसे आएगा। अभी ये दो जो फिगर्स है ना उसको मैथमेटिक्स वे में कुछ ना कुछ मैथ्स के थ्रू अपने को कैसे भी करके अपने जो चाहिए वो निकालना पड़ेगा। That means either मुझे 65 इंटू 150 करना है या तो फिर 65 डिवाइड बाई 150 करना है। Those two are the only options. The cross rates के अंदर जब आपके पास आ, इस तरीके से दो रेट दिए गए हैं एंड आपको आईएनआर टू जार चाहिए, मुझे आईएनआर टू जार चाहिए, तब इस केस में जो आपके सामने रेट्स होते हैं उसको आइदर मल्टीप्लाई कर दो या तो फिर डिवाइड कर दो। ओके, मल्टीप्लिकेशन का मतलब क्या होता है, INR divide by INR is to USD का रेट दिया है, ठीक है। अगर मैं इस रेट को मल्टीप्लाई कर दूं जार एंड यूएसडी के रेट्स के सामने तो होगा क्या, क्या आपको लग रहा है कि यहाँ पे क्या यूएसडी यूएसडी उड़ जाएगा, यूएसडी यूएसडी निकल जाएगा? No, it's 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 not like that. ये ऐसे यूएसडी यूएसडी नहीं निकल सकता। हाँ, अगर ऐसा होता ना कि सपोज मान लो ऐसा है यूएसडी इस टू जार, ऐसा कोई रेट दिया गया है तो यूएसडी यूएसडी निकल सकता था with the help of multiplication. Okay, तो हम इस केस में क्या करते, 65 इंटू वन फिफ्टी कर लेते हैं। ओके, बिकॉज मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो यूएसडी यूएसडी निकल जा रहा है, आईएनआर टू जार बचता है, सही है। बट हमारे केस में ऐसा नहीं हो रहा है, हमारे केस में नहीं निकल रहा है, तो करना क्या पड़ेगा, मुझे मल्टीप्लिकेशन नहीं डिवीजन करना पड़ेगा। ओके, सो क्रॉस रेट के अंदर अपने को जो चाहिए ना वो आइदर मल्टीप्लिकेशन से मिल जाएगा, दैट मीन्स 65 इंटू वन फिफ्टी करने से मिल जाएगा, या तो फिर 65 डिवाइड बाय 150 करने से मिलेगा, ठीक है। बट वो कैसे पता चलेगा, वो आपको दोनों ट्रायल एंड एरर करने पड़ेंगे कि भाई मेरे को जो रेट दिया है वो आईएनआर यूएसडी का रेट है डिवाइड बाय जार यूएसडी का रेट है। तो अब यहाँ पे ये नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे यूएसडी निकल सकता है। अब अगर किसी को ये नहीं समझ में आया कैसे निकल सकते हैं तो उसका मैथ्स शायद थोड़ा वीक होगा, otherwise it's a simple mathematical logic. Okay, so now with the help of this division I have cut out the USD, now the INR and ZAR has remained, so that's why I can say 65 divide by 150 करोगे तो आपको जो आंसर आएगा, let me do it, 65 divide by 150, it's 0.4333। So अगर आपको कोई पूछे कि हमारी बैंक भले ही हमको आई एन आर टू जार का exchange rate नहीं दे पाई, बट क्या आप दे सकते हो? हम बोलेंगे हाँ दे सकते हैं। exchange rate बहुत सिंपल 433। आप बोलोगे कि सर ये बैंक वालों ने तो नहीं दिया, आपने कैसे कैलकुलेट किया? ये सिंपल मैथ से होता है। जब आपके पास दो इस तरीके से रेट्स रहते हैं एंड उसमें से ऑब्वियसली एक कॉमन करेंसी होनी चाहिए, ठीक है, जैसे कि I N R U S D, jar U S D, तब जाके ये चीज़ क्रॉस रेट्स पॉसिबल है। एंड, uh, यस, सो इस तरीके से I hope you got it maths. हालांकि मैंने पहले ही बोला कि ये चीज़ एग्जामिनेशंस में एज सच नहीं पूछी जाएगी, बट इसका मतलब ये नहीं कि आपको नहीं आता है। ओके, क्रॉस रेट्स पता होने चाहिए कि भगवान ना करे और एग्जामिनेशन में लेट्स सपोज भगवान ना करे कोई 35 मार्क्स का सम पूछ लिया है, ठीक है, एग्जामिनेशंस में, एंड उसके अंदर आपको क्रॉस रेट दे, डायरेक्ट रेट नहीं दिया, आई एन आर टू जार का नहीं दिया, ठीक है, तो क्रॉस रेट्स आपको सिनारियो में ही बोल दिया कि सामने से दे दिए, these are the cross rates. Okay, now compute complete the sum. अरे भाई अगर आपको ये नहीं आता सम सॉल्व नहीं होगा because you don't have the relevant exchange rate. उसके लिए आपको थोड़ा मैथमेटिक्स वे में ये चीज़ क्रॉस रेट्स निकालना पड़ेगा। And now for the whole sum, पूरे सम में आप ये वाला exchange rate यूज करोगे। ओके, सो इसलिए मैंने पहले ही बोला था कि इस आज का जो पूरा सेशन है, ये वाला सेशन वो बहुत बेसिक है। ये सेशंस, अ, अगर आपको नहीं आता है तो एग्जामिनेशन में दिक्कत होगी। हालांकि ये कोई भी चीज़ डायरेक्टली नहीं पूछा जाएगी, इनडायरेक्टली आएगा। चलिए, सो यहाँ पे बेसिक जो मुझे बेसिक समझाना था वो यहाँ पे ख़त्म हुआ। अदरवाइज हम लोग स्टूडेंट्स बाकी के जो चीज़ें हैं वो नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you, see you, bye bye.